दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि aadhar upi के बारे में एक और नए बैंकों में aadhar upi का फैसिलिटी शुरू किया गया है। अब तक के नौ बैंकों में ये aadhar upi का फैसिलिटी लागू कर दिया गया। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ ये कब तक aadhar upi का फैसिलिटी आ जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, ये जो बैंक में शुरू किया गया है जिनका नाम है punjab sind bank. तो punjab sind bank में aadhar upi का फीचर लॉन्च कर दिया गया है। अगर आपका अकाउंट punjab sind bank में है तो आप बेशक जो है aadhar upi की मदद से, आधार कार्ड के सहायता से आप यूपीआई इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप आधार से यूपीआई को इस्तेमाल करना चाहते हैं punjab sind bank के द्वारा, तो आपको जो है भीम यूपीआई का सहायता लेना पड़ेगा, जो लेटेस्ट वर्जन आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे आपको बताते हैं कि भीम यूपीआई के द्वारा आप किस तरह से आधार से यूपीआई इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाया जाता है, एक डेबिट कार्ड, एक आधार नंबर के द्वारा। तो यहाँ पे जैसे ही आधार नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट प्रोसेस चालू हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो टर्म एंड कंडीशन को अलाउ कर देंगे और परमिशन आपसे मांगा जाएगा। जो आधार नंबर का लास्ट का फोर डिजिट होता है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। टर्म एंड कंडीशन सेम रहेगा, जो आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक है वही आपके खाते में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। इसके बाद ये स्क्रीन जो है नेक्स्ट प्रोसेस में बदल जाएगा, जिनसे आपके द्वारा आधार के द्वारा ओटीपी आ जाएगा और आधार के द्वारा जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी इंटर करेंगे। उसके बाद आधार के द्वारा वेरीफाई कर दिया जाएगा। उसके बाद बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा, बैंक की तरफ से भी वेरीफाई कर दिया जाएगा। उसके बाद फाइनली आपको जो है यहाँ पे आधार के द्वारा यूपीआई पिन सेट करने का मौका मिल जाता है। तो इस तरह से आप punjab and sind bank में जो है आधार से यूपीआई इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, रिमाइंड एक बार मैं करा देता हूं, अब तक नौ बैंकों में ये फैसिलिटी चालू किया गया है। तो चलिए हम आपको किस किस बैंक में aadhar upi का फैसिलिटी लागू किया गया है ये भी मैं आपको बता देता हूं। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में लागू कर दिया गया है, कॉस्मोस बैंक में लागू कर दिया गया है, केरल ग्रामीण बैंक में ये लागू कर दिया गया है, कर्नाटका ग्रामीण बैंक में aadhar upi का फीचर आ चुका है। इसके बाद इंडसइंड बैंक में भी यूपीआई का फीचर आ चुका है और केनरा बैंक में भी आ चुका है। राजस्थान राज्य सहकारी बैंक में भी यहाँ पे आपको आ चुका है aadhar upi। UCO bank साथ ही साथ punjab and sind bank में भी यहाँ पे aadhar upi का फीचर आ चुका है। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से भी कोई भी रिप्लाई नहीं आया, लगातार हम प्रयास में जुटे हुए हैं और लगातार हम ट्वीट कर रहे हैं। और साथ ही साथ एनपीसीआई का भी अपडेट मैं आपको बता दूं, एनपीसीआई का तो एक ही कहना है, बहुत ही जल्द आपको सभी बैंकों में ये सेवाएं उपलब्ध मिलेगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही इन्फॉर्मेशन। आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।